हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल KAVINDRA BHAIYA पर। तो आज हम देखेंगे कक्षा दस का विज्ञान बायोलॉजी MCQ फोर। तो देखिए दोस्तों, जैसा कि हमने इस वीडियो में बहुविकल्पीय प्रश्न लिया है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। जैसा कि प्रश्न वन है, फ्लोएम द्वारा भोजन का रूपांतरण होता है। विकल्प है सुक्रोज के रूप में, प्रोटीन के रूप में, हार्मोन्स के रूप में या वसा के रूप में। इसका सही हो जाएगा विकल्प ए यानी कि सुक्रोज के रूप में। अगला है, पौधे में भोजन का रूपांतरण होता है। विकल्प है जाइलम द्वारा, फ्लोएम द्वारा, कॉर्टेक्स द्वारा या मज्जा द्वारा। इसका सही हो जाएगा विकल्प बी यानी कि फ्लोएम द्वारा। अगर जल का रूपांतरण बोलेगा तो जाइलम द्वारा, ज से जाइलम, ज से जल, हम ऐसे याद कर सकते हैं। आगे देखते हैं प्रश्न है, डिक्सन एवं जॉली संबंधित है। विकल्प है रसारोहण से, परासरण से, अवशोषण से या विसरण से। इसका सही हो जाएगा विकल्प ए यानी कि रसारोहण से। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा त्वचा का कार्य नहीं है? विकल्प है संवेदना, सुरक्षा, लैंगिक लक्षण या उत्सर्जन। इसका सही हो जाएगा विकल्प सी यानी कि लैंगिक लक्षण। अगला है, मनुष्य में दुग्ध ग्रंथि यानी स्तन ग्रंथि रूपांतरित रचना है या कौन सी त्वचीय ग्रंथि स्तन ग्रंथि के रूप में परिवर्तित होती है? विकल्प है श्वेत ग्रंथि, तेल ग्रंथि, लाल ग्रंथि या जठर ग्रंथि की। इसका सही हो जाएगा विकल्प बी यानी कि तेल ग्रंथि की। अगला है, अमोनिया का यूरिया में परिवर्तन करता है। विकल्प है अग्न्याशय, यकृत, आमाशय या वृक्क। इसका सही हो जाएगा विकल्प बी यानी कि यकृत। अगला है, वृक्कों का कार्य संबंधित है। विकल्प है पोषण से, श्वसन से, उत्सर्जन से या परिवहन से। इसका सही हो जाएगा विकल्प सी यानी कि उत्सर्जन से। अगला है प्रश्न, बोमेन संपुट भाग है। विकल्प है पित्त वाहिनी का, अग्न्याशय वाहिनी का, प्रोस्टेट ग्रंथि का या वृक्क नलिका का। इसका सही हो जाएगा विकल्प डी यानी कि वृक्क नलिका का। अगला प्रश्न है, गर्मियों के दिनों में किस कारण दोपहर में पौधे मुरझा जाते हैं? विकल्प है वाष्पोत्सर्जन की कमी के कारण, वाष्पोत्सर्जन की अधिकता के कारण, प्रकाश संश्लेषण की कमी के कारण या प्रकाश संश्लेषण की अधिकता के कारण। इसका सही हो जाएगा विकल्प बी यानी कि वाष्पोत्सर्जन की अधिकता के कारण।
अगला है प्रश्न, कुपिका यानी वायु कोष्ठिका पाई जाती है। विकल्प है यकृत में, फेफड़ों में, आमाशय में या जीभ में। इसका सही हो जाएगा विकल्प बी यानी कि फेफड़ों में। तो देखिए दोस्तों, जैसा कि इसमें हमने इतना ही बहुविकल्पीय प्रश्न लिया था, तो मिलते हैं स्टूडेंट, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।